Netherlands ने आज साउथ अफ्रीका को वर्ल्ड कप का मैच हरा दिया। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, Netherlands ने आज साउथ अफ्रीका को हरा दिया है। और इससे पहले Netherlands ने साउथ अफ्रीका को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से भी बाहर निकाला था। 2022 का जो वर्ल्ड कप था उसमें भी साउथ अफ्रीका अगर मैच जीत जाती तो वो सेमीफाइनल्स में पहुंचती, लेकिन Netherlands से उनको पहले भिड़ना था और Netherlands ने उनको हरा दिया था। और एक बार फिर से आज Netherlands ने हिस्ट्री क्रिएट की है और जो कभी हो ना सका था आज तक, वो आज Netherlands ने करके दिखाया है। और साउथ अफ्रीका कोई कमज़ोर टीम नहीं है, वन ऑफ द फेवरेट्स है और अभी पॉइंट्स टेबल में शायद दूसरे नंबर पे या तीसरे नंबर पर थी। दो मैच खेले थे, दोनों जीते थे। पहला मैच श्रीलंका के खिलाफ 428 रन बनाए थे, दूसरा मुकाबला ऑस्ट्रेलिया के साथ और उनको भी लगभग 130-140 रन से हराया था। श्रीलंका को 102 रन से हराया था और अब किन से हारे? Netherlands से। इसलिए मैं कहता हूं कि कोई भी टीम छोटी या बड़ी नहीं होती है और किसी भी दिन कोई छोटी टीम आपको परेशान कर सकती है और वही आज हुआ। Netherlands, हालांकि इनकी बैटिंग भी आज कुछ अच्छी खासी नहीं चली थी, बयासी के स्कोर पे इनके पांच खिलाड़ी आउट हो गए थे और फिर आए स्कॉट एडवर्ड्स जो इनके कैप्टन है, उन्होंने कैप्टन इनिंग्स खेली और अपने टीम का स्कोर जहां पे लग रहा था कि शायद 110 115 पे ऑल आउट हो जाएंगे क्योंकि इनको सामना करना था रबाडा का, उसके साथ साथ जो भी बाकी फास्ट बॉलर्स है साउथ अफ्रीका के, लेकिन जो स्कॉट एडवर्ड्स है उनके इरादे कुछ अलग थे, वो क्रीज पे डटे रहे और आखिर तक जो फिर स्कोर बना Netherlands का वो था 245 और आखिर में आर्यन दत्त ने भी वो शानदार इनिंग्स खेली है, शायद नौ गेंद में उन्होंने सत्ताईस उनतीस रन बनाए और तब जाके जो टीम Netherlands का स्कोर था वो 245 तक पहुंचा था। अब फिर साउथ अफ्रीका की टीम जब बल्लेबाजी करने के लिए आई, सिर्फ तैंतालीस तैंतालीस ओवर का आज गेम था, बारिश की वजह से आज थोड़ा सा थोड़े जो ओवर्स थे वो आज घटा दिए गए थे। और फिर जब साउथ अफ्रीका बैटिंग करने के लिए आई तो हमें वही लगा कि जिस तरह की तूफानी बल्लेबाजी ये करते हैं, क्योंकि जब भी ये पहले बैटिंग करते हैं तो दूसरी टीम लगभग उनको सौ डेढ़ डेढ़ सौ रन से हराते हैं। ऑस्ट्रेलिया को सीरीज़ हराई, उसके बाद वर्ल्ड कप में मैच हराया, श्रीलंका के खिलाफ इन्होंने इतना बड़ा टारगेट सेट किया था और आज भी उसी तरह की उम्मीद थी। लेकिन जो आज Netherlands के बॉलर्स थे उन्होंने आज प्रोफेशनलिज्म दिखाया, जिस तरह की बॉलिंग आज सभी बॉलर्स ने की है। अब मुझे लग रहा है कि सभी को विकेट्स मिले हैं, एक दो बॉलर्स हैं जिनको दो दो विकेट्स मिले हैं, बाकी सभी बॉलर्स को आज विकेट्स मिले हैं जिसने भी आज गेंद की है। तो इसे कहते हैं टीम वर्क। तो वेल डन टीम Netherlands. और ये सिर्फ Netherlands के लिए जीत नहीं है बल्कि ये एक इतिहास उन्होंने रचा है और इस जीत से साउथ अफ्रीका को अब क्योंकि साउथ अफ्रीका हार गई है तो उनको बहुत ज़्यादा मुश्किलें हो जाएगी, क्योंकि कमज़ोर टीम के साथ आप हार गए हैं। हालांकि कमज़ोर नहीं कहेंगे क्योंकि कमज़ोर जैसे मैंने कहा कोई टीम नहीं होती है, आप ये कह सकते हैं लो रैंक टीम है। और अब बड़े बड़े मैच और भी खेलने हैं साउथ अफ्रीका को, दैट मीन्स फिर जो बड़े बड़े टीम्स है उनके साथ आपको मैच जीतने ही पड़ेंगे। और जिन टीमों ने एक एक दो दो मैच हारे भी है, इससे उनकी भी उम्मीद जो है एक बार फिर से जग गई है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा उलटफेर हो सकता है पॉइंट्स टेबल में। अगर एक टीम नीदरलैंड आपको हरा सकती है तो इसका मतलब है कि जो पॉइंट्स टेबल है इसमें काफ़ी ज़्यादा अब उलटफेर हो जाएगा और इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है इंग्लैंड को भी, इससे फ़ायदा होने वाला है ऑस्ट्रेलिया को भी और इससे फ़ायदा होने वाला है पाकिस्तान को भी। क्योंकि जब ये वर्ल्ड कप आगे आगे जाएगा, अभी तो सभी टीम्स ने तीन तीन मैच खेले हैं, बाकी जब सभी टीम सब छः छः सात सात मैच खेलेंगे तो वहाँ पर ये जो मैच है ना, ये जो दो पॉइंट्स है, ये काफ़ी ज़्यादा मायने रखेंगे और साउथ अफ्रीका बड़ा जो है उनको मुसीबत में ये डाल सकती है ये आज की हार। तो फिलहाल एक बार फिर से मैं कंग्रेचुलेट करना चाहूँगा नीदरलैंड्स को, उन्होंने आज प्रोफेशनलिज्म दिखाया, उन्होंने दिखाया कि ये वर्ल्ड कप सिर्फ खेलने के लिए नहीं आए हैं बल्कि ये बड़ी बड़ी टीमों को हराने के लिए आए हैं। और आज एक ये सरप्राइज़ है, हालांकि आज ये पहला सरप्राइज़ नहीं है, इससे पहले भी हमने देखा कि टीम इंग्लैंड को अफ़गानिस्तान ने हराया और इंग्लैंड की टीम डिफेंडिंग चैंपियंस है जिन्होंने 2019 का वर्ल्ड कप जीता और जिस तरह बुरी तरह से ना जो टीम अफ़गानिस्तान है उन्होंने टीम इंग्लैंड को हराया था, तो वो भी काबिल तारीफ़ है। तो ये आज दूसरा सरप्राइज़ है कि कोई लो रैंक जो टीम है वो बड़ी टीम को हराती है। और अब देखने वाली बात है कि आगे आगे क्या होता है इस वर्ल्ड कप में और कितने सरप्राइजेस हमें देखने को मिलेंगे। फिलहाल तब तक के लिए आप मुझे इजाज़त दीजिए, आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अगर अभी तक आपने हमारे इस पेज को फॉलो नहीं किया है तो आप ज़रूर हमारे पेज को फॉलो करिए। अल्लाह हाफिज़।